गैज, question number 20 को देखो, यह 20 है, यहाँ पर 20 बना देते हैं आपसे कहा रहा है, if the kinetic energy of the material particle with a deep-rogly wavelength lambda is double देखो, deep-rogly wavelength lambda दे रही है और kinetic energy के बारे में कहा रहा है कि kinetic energy को double कर दिये गया तो हमसे कहा रहा, then the deep-rogly wavelength of the particle will be तो बताओ उसके deep-rogly wavelength क्या होगी तो मतलब एक तरहां से एक relation आपको चाहिए जिसमें wavelength और kinetic energy हो तो आपको पता है, wavelength जो होती है, यह होती है h upon square root 2mk, कुछ इस तरहीके से मतलब यहाँ से आप कह सकते हैं कि lambda जो है, वो kinetic energy के inversely proportional है ठीक है, यह बात आ गई, अब यहाँ से आप निकालोगे lambda 2 upon lambda 1 तो यह हो जाएगा, square root के अंदर, जल्ली से बताओ, k1 upon k2 आप से कह रहा है कि lambda 2 बताओ, ठीक है, बता देंगे lambda 1 जो है, वो lambda है, बिल्कुल अब kinetic energy पहली वाली k थी, और दूसरी वाली जो हो गए, वो 2 k हो गई बस इतना, question का अंदर पढ़ लो, यही लिखा हुआ है तो k से k कर जाएगा, यहाँ से बज़ेगा 1 upon root 2 और यहाँ से बज़ेगा lambda 2 upon lambda तो मैं यही कह रहा था, lambda 2 upon lambda, यह हो जाएगा 1 upon root 2 तो lambda 2 जो हो जाएगा, वो हो जाएगा lambda upon root 2 तो यह option देख लो, कहाँ है, बिल्कुल सही, option number A इसका सही answer हो जाएगा तो इस तरीके से आप बहुत सारे question लगा सकते हैं अगर आपको concept clear हैं तो Thank you so much, अगले question आप मुलाकात करते हैं